प्रधानमंत्री ने पुणे मेट्रो रेल परियोजना के 12 किलोमीटर खंड का उद्घाटन किया। यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री ने की बच्चों से बात। यूक्रेन में फंसे ढाई हजार भारतीयों को आज स्वदेश लाएगी सरकार। फंसे लोगों के लिए भारतीय दूतावास ने जारी की एडवाइजरी। रायपुर के साइंस कॉलेज मैदान में चार दिवसीय नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल का आयोजन। अलग अलग प्रदेशों के 250 से ज्यादा कलाकार हो रहे हैं शामिल। और दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के नॉन इंटरलॉकिंग के काम से 10 लोकल पैसेंजर ट्रेनें रद्द। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूं गोपा सान्याल। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज पुणे मेट्रो रेल परियोजना के 12 किलोमीटर खंड का उद्घाटन किया। लगभग 32 किलोमीटर की इस परियोजना पर 11,400 करोड़ रुपए से अधिक की लागत आएगी। श्री मोदी ने गरवारे मेट्रो स्टेशन पर एक प्रदर्शनी का उद्घाटन किया और वहां से आनंद नगर स्टेशन तक मेट्रो की सवारी भी की। प्रधानमंत्री ने मेट्रो की सवारी करने से पहले मेट्रो का टिकट खुद खरीदा। इसके बाद वे अंदर गए। मेट्रो यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री ने छात्रों से बातचीत भी की। इससे पहले उन्होंने पुणे महानगर पालिका परिसर में 1850 किलोग्राम गन मेटल से बनी 9.5 फुट ऊंची छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा का अनावरण किया। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने कहा कि यह मेट्रो लोगों के सफर को और भी आसान बनाएगा।
ये मेरा सौभाग्य है कि पुणे मेट्रो के शिलान्यास के लिए आपने मुझे बुलाया था और अब लोकार्पण का भी आपने मुझे अवसर दिया है। पहले शिलान्यास होते थे तो पता ही नहीं चलता था कब उद्घाटन होगा। साथियों, ये घटना इसलिए महत्वपूर्ण है कि इसमें ये संदेश भी है कि समय पर योजनाओं का पूरा किया जा सकता है।
प्रधानमंत्री ने मुला मुथा नदी परियोजनाओं के कायाकल्प और प्रदूषण उपशमन की भी आधारशिला रखी। 1080 करोड़ रुपए की लागत से मुला मुथा नदी के 9 किलोमीटर खंड का कायाकल्प किया जाएगा। इस परियोजना को वन सिटी वन ऑपरेटर की अवधारणा पर लागू किया जाएगा। रूस के हमले के बाद यूक्रेन में फंसे भारतीयों को वापस लाने का काम लगातार जारी है। केंद्रीय मंत्री एस जयशंकर ने बताया कि ऑपरेशन गंगा के तहत अन्य तेरह उड़ानों से आज 2500 भारतीय स्वदेश लाए जाएँगे। उन्होंने बताया कि ऑपरेशन गंगा के तहत अब तक यूक्रेन के आसपास के देशों से तेरह हजार से अधिक भारतीय वापस लौटे हैं। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने संवाददाताओं को बताया कि पिछले 24 घंटों में लगभग 2900 भारतीयों को लेकर 15 उड़ानें भारत पहुँची। उन्होंने कहा कि खार्किव से लगभग सभी भारतीय बाहर निकल चुके हैं। उन्होंने कहा कि अब यूक्रेन के सुमी पर ध्यान केंद्रित किया जा रहा है। भारत विद्यार्थियों की वापसी के लिए सभी संबंधित अधिकारियों के साथ लगातार संपर्क में है। उन्होंने कहा कि इन प्रयासों में स्थानीय संघर्ष विराम सर्वोत्तम विकल्प होगा। भारत ने रूस और यूक्रेन दोनों से भारतीय विद्यार्थियों की सुरक्षित वापसी के लिए स्थानीय संघर्ष विराम लागू करने का आग्रह किया है। यूक्रेन में भारतीय दूतावास ने बताया है कि पीशोचिन से सभी भारतीय सुरक्षित निकल चुके हैं और दूतावास उनसे लगातार संपर्क में है। दूतावास ने एक ट्वीट में कहा है कि अपने नागरिकों की सुरक्षित वापसी भारत की प्राथमिकता है। इससे पहले संकटग्रस्त यूक्रेन से भारतीयों को लेकर एयर इंडिया का विशेष विमान आज तड़के मुंबई पहुँचा। इसके तहत एक सौ बयासी लोग स्वदेश लौटे हैं। इनमें अधिकतर यूक्रेन में पढ़ने वाले विद्यार्थी हैं, जिन्हें रोमानिया की राजधानी बुखारेस्ट से लाया गया है। इधर यूक्रेन में भारतीय दूतावास ने वहाँ मौजूद सभी भारतीय छात्रों के लिए एडवाइजरी जारी की है, जिसमें कहा गया है कि सभी विद्यार्थी गूगल फॉर्म के माध्यम से अपनी जानकारी दूतावास तक पहुँचा सकते हैं। जगदलपुर के शहीद महेंद्र कर्मा विश्वविद्यालय में शनिवार को दीक्षांत समारोह का आयोजन किया गया। इस समारोह में वर्ष 2019-20 एवं 2020-21 में विभिन्न विषयों में मेरिट सूची में प्रथम स्थान प्राप्त करने वाले कुल पंचानवे छात्र छात्राओं को गोल्ड मेडल से सम्मानित किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता राज्यपाल अनुसुईया उइके ने किया। समारोह का शुभारंभ विश्वविद्यालय के कुलगीत और राष्ट्रगान एवं छत्तीसगढ़ की राजकीय गीत अरपा पैरी के धार के साथ किया गया। इस अवसर पर राज्यपाल ने कहा कि स्वर्ण पदक प्राप्त करने वालों में लगभग पचहत्तर फीसदी बालिकाएँ हैं, जो इस बात का सूचक है कि स्त्रियाँ किसी भी क्षेत्र में पीछे नहीं है। ये अपनी दक्षता, क्षमता और प्रतिबद्धता से नए भारत की गाथा लिखने को तैयार हैं। उन्होंने कहा कि आज गोल्ड मेडल प्राप्त जिन छात्र छात्राओं ने समारोह के दौरान जो शपथ लिए हैं, उसका पालन करते हुए जीवन में सफलता की सीढ़ियाँ चढ़ें।
सभी के माता पिता ने जो हमें शिक्षा दी और भी कई अनुशासन के साथ हम जीवन में कार्य करेंगे, ये सारी चीजें क्योंकि आज दीक्षांत आपने प्राप्त किया और वो एक एक शब्द को आप अपने जीवन में उतार लें। क्योंकि ये बात इसलिए मैं कह रही हूँ कि मैंने भी अपना राजनीतिक जीवन छात्र राजनीति से प्रारंभ किया।
गोल्ड मेडल मिलने से उत्साहित छात्र छात्राओं ने कहा कि आज का दिन उनके लिए काफी यादगार रहेगा।
मेरा नाम मिलन सिंह है और मुझे एमएससी फोर्थ सेमेस्टर में गोल्ड मेडल मिला है फॉरेस्ट्री एंड वाइल्ड लाइफ में। और आज हमारा कॉन्वोकेशन था, इसमें मुझे बहुत अच्छा फील हो रहा है।
मेरा नाम इंद्रेश हिमानी, मैंने मुझे बीसीए में गोल्ड मेडल मिला है और आज का कार्यक्रम अच्छा था।
कार्यक्रम में सांसद दीपक बैज, फूलोदेवी नेताम, रेखचंद जैन, लखेश्वर बघेल, मनोज मंडावी और पूर्व केंद्रीय मंत्री अरविंद नेताम एवं महापौर सफीरा साहू भी उपस्थित थे। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जस्टिस अरूप कुमार गोस्वामी की उपस्थिति में आज एक बैठक आयोजित की गई, जिसमें छत्तीसगढ़ के उच्च न्यायालय सहित प्रदेश के न्यायालयों में सुविधाएँ बढ़ाने, न्यायालयों में आईटी के और अधिक प्रभावी उपयोग, ई कोर्ट और ई चालान प्रणाली की प्रगति, कोर्ट में डॉक्टरों की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उपस्थिति सहित उच्च न्यायालय तथा छत्तीसगढ़ के न्यायालयों से संबंधित विभिन्न विषयों पर विचार विमर्श किया गया। उल्लेखनीय है कि छत्तीसगढ़ के न्यायालयों में न्यायिक प्रक्रिया को नागरिकों के लिए सुविधाजनक और पारदर्शी बनाने तथा नागरिकों को त्वरित रूप से ऑनलाइन जानकारी उपलब्ध कराने के लिए सूचना प्रौद्योगिकी का उपयोग किया जा रहा है। बैठक में विधि एवं विधायी मंत्री मोहम्मद अकबर, हाईकोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल संजय जायसवाल, उच्च न्यायालय के रजिस्ट्री अधिकारी मुख्य सचिव अमिताभ जैन, अपर मुख्य सचिव सुब्रत साहू सहित उच्च न्यायालय और राज्य शासन के संबंधित अधिकारी उपस्थित थे। रायपुर के बीटीआई मैदान में महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा महिला मड़ई का आयोजन किया जा रहा है। विभागीय मंत्री अनिला भेड़िया ने शनिवार को इसका उद्घाटन किया। यहाँ प्रदेश के विभिन्न जिलों से आए महिला स्व सहायता समूहों और महिला उद्यमियों द्वारा निर्मित सामग्रियों की प्रदर्शनी लगाई गई है। इस दौरान महिला एवं बाल विकास मंत्री ने कहा कि राज्य सरकार ने महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए कई राहें तैयार की हैं। इस मड़ई में छत्तीसगढ़ की महिलाओं के सशक्त होते कदमों और आत्मनिर्भर बनते जीवन की स्पष्ट झलक दिखाई देगी। इसके साथ ही महिला समूहों और उद्यमियों को प्लेटफॉर्म और नई पहचान मिलेगी।
प्रदेश में हम लोगों ने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर तीन दिवसीय मड़ई मेला का आयोजन किया गया है, जिसमें हम हमारे पूरे प्रदेश की महिलाओं को हर जिला से महिला समूह के माध्यम से उनके उत्पाद का यहाँ पे प्रदर्शन भी करेंगे और उनका विक्रय भी करेंगे, जिससे यहाँ हमारी महिला बहनों की हौसला भी बढ़ेगी और उनको और आगे काम करने की प्रेरणा भी मिलेगी। ये सोच के हम सबने ये कार्य का आयोजन किया।
मड़ई में महिला समूहों द्वारा निर्मित उत्पादों ने सभी महिला नेताओं का मन मोह लिया। कार्यक्रम में शामिल मंत्री और महिला सांसदों ने महिलाओं द्वारा बनाए गए हर्बल और हैंडमेड प्रोडक्ट भी खरीदे। सभी ने कोरिया से आई महिला समूह द्वारा निर्मित हल्दी के लड्डू, रायगढ़ के रागी गुड़ से बनाई जलेबी और मुंगेली के पापड़ के चाट का स्वाद चखा। यह महिला मड़ई 8 मार्च तक चलेगा। राजधानी रायपुर के साइंस कॉलेज मैदान में चार दिवसीय नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल का आयोजन किया जा रहा है। शनिवार से शुरू हुए इस आयोजन के पहले दिन आठ राज्यों के कलाकारों ने अपने अपने राज्यों के खूबसूरत नृत्य पेश किए। कार्यक्रम का आयोजन दक्षिण मध्य सांस्कृतिक केंद्र नागपुर और संस्कृति एवं पुरातत्व विभाग छत्तीसगढ़ द्वारा किया जा रहा है। इसमें छत्तीसगढ़ सहित मणिपुर, असम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, सिक्किम, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश तथा कर्नाटक के लगभग 250 से ज्यादा कलाकार चार दिनों तक अपने राज्यों की कला संस्कृति का प्रदर्शन करेंगे। दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र नागपुर की उप संचालक गौरी मराठे ने बताया कि इस कार्यक्रम के माध्यम से उत्तर भारत के राज्यों की कला संस्कृति को जानने और समझने का अवसर मिलेगा।
जाता है कि नॉर्थ ईस्ट का जो कल्चर है, नॉर्थ ईस्ट का जो अलग पहरावा है, अलग डांस फॉर्म है, अलग कुजीन है, ये सबका यहाँ छत्तीसगढ़ में रायपुर के लोगों को वो इसका आनंद ले चुके ले सके और उसके साथ ही नॉर्थ ईस्ट के लोगों को भी यहाँ छत्तीसगढ़ की संस्कृति के बारे में, खान पान के बारे में, रहना रहने के बारे में, बाकी सारी चीज़ों के बारे में पता चल सके। इससे नेशनल इंटीग्रेशन को बढ़ावा मिलता है। इसी बड़े उद्देश्य के साथ आज यहाँ पर ये फेस्टिवल का आयोजन किया है।
प्रदेश के संस्कृति मंत्री ताम्रध्वज साहू ने कहा है कि इस तरह के आयोजन से हमें एक दूसरे की संस्कृति से जुड़ने का अवसर मिलता है। यह कार्यक्रम एक राज्य की संस्कृति का दूसरे राज्य की संस्कृति के साथ आदान प्रदान करने का बेहतर माध्यम है।
भारतवर्ष के संस्कृति विभाग द्वारा उपनिदेशक आई हैं राठी जी और यहाँ कार्यक्रम हो रहा है। अलग अलग प्रदेशों की संस्कृति से वाकिफ होने का अवसर मिलता है और ये आयोजन अलग अलग सेंटर में ऐसा चलते रहता है, जिसमें अलग अलग प्रांतों के वेशभूषा, उनकी संस्कृति, उनकी कला, उनके भोजन सबको जानने परखने का अवसर मिलता है। ये बहुत अच्छा अवसर है जो पूरे भारतवर्ष को एकता और अखंडता का नारा देते हैं, उसको साबित करता है आपस में भाईचारा और सद्भाव का वातावरण बनाने की दिशा में। मैं आयोजकों को बहुत बहुत बधाई भी देता हूँ।
कल शनिवार को दी गई प्रस्तुति में सभी राज्यों के कलाकार रंग बिरंगे पोशाकों में एक साथ मंच पर आए और नृत्य से दर्शकों का मन मोह लिया। कार्यक्रम स्थल पर विभिन्न राज्यों के क्राफ्ट और भोजन के स्टॉल भी लगाए गए हैं, जहां पर आने वाले दर्शक उन राज्यों के खान-पान से भी परिचित हो सकेंगे।
दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के नागपुर रेल मंडल द्वारा तीसरी रेल लाइन को जोड़ने के लिए नॉन इंटरलॉकिंग का काम आज से शुरू हो गया है। नॉन इंटरलॉकिंग का काम राजनांदगांव और कलमना के बीच तुमसर रोड रेलवे स्टेशन में किया जा रहा है। इसके चलते 7 से 13 मार्च तक इस रूट में चलने वाली लोकल पैसेंजर ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के अधिकारियों ने बताया कि नॉन इंटरलॉकिंग का काम 6 से 9 मार्च तक चलेगा। काम होने के बाद सभी गाड़ियाँ समय पर चलेंगी। रेल प्रशासन ने विकास कार्यों में आम जनता से सहयोग की अपेक्षा के साथ यात्रा बाधित होने के लिए खेद जताया है। जिन ट्रेनों का परिचालन रद्द किया गया है, उनमें दुर्ग से चलने वाली Durg Gondia MEMU special train, Gondia से चलने वाली गोंदिया इतवारी मेमो स्पेशल, इतवारी से चलने वाली इतवारी गोंदिया मेमो स्पेशल, गोंदिया से चलने वाली Gondia Durg MEMU special, Tumsar road से चलने वाली Tumsar road Tirodi DEMU special, Tirodi से चलने वाली Tirodi Tumsar road DEMU special, Bilaspur से चलने वाली बिलासपुर इतवारी इंटरसिटी एक्सप्रेस, इतवारी से चलने वाली Itwari Bilaspur intercity express train और गेबरा रोड से चलने वाली Gebra road Itwari express train शामिल है। और अब कुछ खबरें जिलों से। तृतीय लिंग समुदाय के कल्याण के लिए दुर्ग जिले में जागरूकता कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यशाला में तृतीय लिंग समुदाय के सदस्य और सरपंच शामिल हुए। इसके माध्यम से थर्ड जेंडर समुदाय को विभिन्न कल्याणकारी शासकीय योजनाओं की जानकारी दी गई। साथ ही कार्यशाला में थर्ड जेंडर कल्याण बोर्ड की स्थिति, थर्ड जेंडरों के लिए पहचान पत्र, आवास, आजीविका, सामाजिक सुरक्षा, स्वास्थ्य सुविधा पाने के अवसर के संबंध में भी जानकारी दी गई। इसी तरह उन्हें थर्ड जेंडर प्रमाण पत्र, पहचान पत्र, ration card, passport, Aadhaar card और जन्म प्रमाण पत्र आदि बनवाने के लिए सरकार की प्रक्रिया के बारे में भी बताया गया। कोरिया पुलिस अधीक्षक प्रफुल्ल ठाकुर ने पीड़ितों की समस्या सुलझाने के लिए जनदर्शन की शुरुआत की, जिसमें जिले के सुदूर वनांचल ग्रामीण क्षेत्रों के पीड़ित भी अपनी शिकायत लेकर पहुँच रहे हैं। उनकी समस्याओं से रूबरू होने के बाद पुलिस अधीक्षक ने बताया कि आने वाले समय में लोगों की समस्याओं के निराकरण के लिए सभी डिवीजन में जनदर्शन शुरू किया जाएगा। उन्होंने कहा कि आम जनता के मन में पुलिस का भय न रहे, इसके लिए पुलिसिंग को बेहतर बनाया जाएगा। बलरामपुर जिले में कोविड वैक्सीनेशन के दूसरे डोज का महाअभियान चलाया जा रहा है। इसके माध्यम से एक लाख संतानवे हजार लोगों के टीकाकरण का लक्ष्य रखा गया है। जिले में कलेक्टर कुंदन कुमार के मार्गदर्शन में कोविड वैक्सीनेशन को लेकर लोगों को जागरूक कर उन्हें वैक्सीनेटेड किया जा रहा है। जिला मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर वसंत सिंह ने बताया कि जिले में कोविड टीकाकरण के दूसरे डोज को जिला प्रशासन एक त्योहार के रूप में मना रही है, जिसके लिए जिले में करीब 570 टीकाकरण केंद्र बनाकर लोगों को वैक्सीनेट किया जा रहा है। टीका लगवाने पहुँचे लोगों का कहना है कि इस अभियान से उन्हें काफी राहत मिल रही है। और इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन यही समाप्त हुआ। नमस्कार।